अंतर्राष्ट्रीय वैश्यवृत्ति अधिकार दिवस या international sex worker day हर साल 2 जून को मनाया जाता है। वैसे तो इस दिन को इस उद्देश्य से मनाया जाता है ताकि यौन कर्मियों के अधिकारों के बारे में जागरूकता फैलाई जा सके, जिससे कि वे भी सम्मान की ज़िंदगी बसर कर सके। लेकिन ऐसा असल में होता बहुत कम है। Ajmeri Gate से Lahori Gate तक एक किलोमीटर से अधिक दूरी तक फैले रोड की गिनती भारत में सबसे अधिक red light area में होती है। यहाँ आए दिन कई गैर लाभकारी संगठनों के माध्यम से पता चलता है कि लड़कियों को देश के अलग अलग कोनों से लेकर आया जाता है। सभी की अपनी अपनी कहानियां हैं। कुछ इस दलदल से निकल जाती हैं तो कुछ यहीं की होकर रह जाती हैं। आज international sex workers day मनाया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय सेक्स वर्कर्स दिवस हर साल 2 जून को मनाया जाता है। 1970 के दशक में फ्रांसीसी पुलिस ने यौन कर्मियों को गुप्त रूप से काम करने के लिए मजबूर किया था, लेकिन पुलिस इसे ज्यादा दिन तक दबाकर नहीं रख पाई। नतीजा ये निकला कि यौन कर्मियों की सुरक्षा में कमी आई और उनके खिलाफ पहले से और अधिक हिंसा हुई। 2 जून 1975 को लगभग 100 यौन कर्मियों ने अपने अमानवीय कामकाजी परिस्थितियों पर ध्यान आकर्षित करने के लिए फ्रांस के लियोन में सेंट निजियर चर्च पर कब्जा कर लिया और हड़ताल पर चले गए। हड़ताल पर जाने के बाद सेक्स वर्कर्स ने सरकार से काम करने की अच्छी स्थिति, कलंक को समाप्त करने की मांग की, ताकि उनकी आपराधिक और शोषणकारी जीवन स्थितियों के बारे में सरकार के प्रति अपना आक्रोश व्यक्त हो सके। इन सेक्स वर्कर्स की इस मुहिम ने एक बड़ा रूप ले लिया। हालांकि समाज का खुले तौर पर समर्थन न होने के चलते 10 जून को शाम 5 बजे जवाबी कार्रवाई करते हुए चर्च पर पुलिस बलों द्वारा क्रूरतापूर्वक हमला कर दिया गया। इसके 8 दिन बाद चर्च को खाली करवा लिया गया। लेकिन कहते हैं कि किसी क्रांति की ज्वाला को हल्की चिंगारी की ज़रूरत होती है और पुलिस की इसी कार्रवाई ने उसी चिंगारी का काम किया। सरकार की इस कार्रवाई ने एक राष्ट्रीय आंदोलन को जन्म दिया। फ्रांस से शुरू हुए इस आंदोलन ने वैश्विक रूप ले लिया, जिसके बाद ये दिन अब international sex workers right day के रूप में यूरोप और दुनिया भर में मनाया जाता है। पूरी दुनिया में फैली कोरोना वायरस महामारी ने हर किसी के जीवन को किसी न किसी रूप से प्रभावित किया है। सेक्स वर्कर्स पर भी इसका गहरा प्रभाव पड़ा। शारीरिक दूरी ने उनका जीवन मुश्किल कर दिया है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के Ajmeri Gate से Lahori Gate तक एक किलोमीटर से अधिक दूरी तक फैले GB road स्थित red light area इन दिनों वीरान नजर आ रहा है। यहाँ आमतौर पर दुकानों के ऊपर स्थित जर्जर भवनों या कोठों के करीब 4000 वेश्याएं काम करती हैं, मगर राष्ट्रव्यापी बंद के दौरान इनमें से फिलहाल 25 से 30 प्रतिशत महिलाएं ही बची हुई हैं। अब भले ही लॉकडाउन खुलने लगा हो, लेकिन इन सेक्स वर्करों का भविष्य अनिश्चित दिख रहा है। राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठनों के अनुसार भारत में लगभग 6,37,500 यौनकर्मी हैं और 5 लाख से अधिक ग्राहक दैनिक आधार पर रेड लाइट क्षेत्रों का दौरा करते हैं। लेकिन कोरोना वायरस महामारी के चलते इनका भविष्य अंधकार में है। हालांकि कारण सही भी है। इस मामले में संक्रमण फैलने की दर अधिक हो सकती है, क्योंकि यौन क्रिया और संभोग के दौरान सामाजिक दूरी संभव नहीं है।
संक्रमित ग्राहक लाखों अन्य नागरिकों को यह बीमारी फैला सकते हैं। येल स्कूल ऑफ मेडिसिन और हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के शोधकर्ताओं ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि भारत में अगर राष्ट्रव्यापी बंद खत्म भी हो जाता है तो यहाँ रेड लाइट एरिया को बंद ही रखा जाना चाहिए। वैज्ञानिकों का कहना है कि अगर ऐसा किया गया तो भारत में कोरोना वायरस के मामलों के चरम पर पहुंचने में सतारह दिनों की देरी लाई जा सकती है। मार्च का महीना शुरू होते ही देश में कोरोना वायरस का प्रकोप बढ़ना शुरू हुआ। तभी से इन कोठों में रात के दौरान आने वाले ग्राहकों की संख्या में कमी होती चली गई। इसके बाद 23 मार्च से जनता कर्फ्यू व इसके बाद सामाजिक दूरी बनाए रखने के निर्देश आए और तभी से यहाँ लोगों का आना पूरी तरह से बंद हो गया। GB road पर दो और तीन मंजिला इमारतें हैं, जहाँ भूतल पर दुकानें हैं और पहली व दूसरी मंजिल पर वेश्यालय चलाए जाते हैं। कोठा नंबर चौवन में लगभग 15 से 16 यौनकर्मी हैं, जिनमें ज़्यादातर नेपाल और पश्चिमी बंगाल की हैं। उन्होंने वापस जाने के विकल्प को चुना है। आज कोरोना वायरस ने हर किसी पर प्रभाव डाला है, चाहे वो किसी भी धंधे में हो, लेकिन ज़्यादातर प्रभाव पड़ा है इन सेक्स वर्कर पर, जो कि अपना धंधा दोबारा से फिर कभी नहीं शुरू कर पाएंगी। लेकिन इन मामलों में सरकार को चाहिए कि इनके लिए भी कुछ सोचा जाए, ताकि ये भी आगे ज़िंदगी में बढ़कर कुछ काम कर सकें, अपने जीवन को अच्छी तरह जी सकें।